जैकाली माग, नमस्कार आदाप सस्टे कल, कैसे हैं आप? आज हम मा दुगा के दूसरे स्वरू मा ब्रह्मचारणी की विश्य में चर्चा करेंगे मा ब्रह्मचारणी ज्यान, तपस्या और वैरागय की देवी हैं इनकी पूजा से छात्रों और सादगों को विशेश लाग होता है ये हमारे चंदरबल को भी बढ़ाती है हमारे चहे पर जो तेज होता है, जो चमप होती है हमारे आभा मंडल की जो चमप होती है, वो भी इनकी क्रपासिब होती है दोस्तों इनके एक हाथ में चल्दन की माला है तो दूसरे हाथ में कमंडल है जब हम माला का जाब करते हैं दोस्तों तो हम उसको कभी भी बीच में नहीं छोड़ते हैं हमेशा हम उसको पूरा ही करके छोड़ते हैं इससे हमारे consistency, हमारे continuous efforts का पता चलता है यानि कि किसी भी कारे में सखलता पाने के लिए हमें उस पर continuously काम करना पड़ेता और कमंडल दोस्तों हमारे acceptance को show करता है हम चीजों को कितने अच्छी तरीके से accept कर पाते हैं विद्या को कितनी अच्छी तरह से ग्रहन कर पाते हैं बिजनस की skills को कितनी अच्छी तरह से अपने अंदर ढ़ाल पाते हैं यह सब दिखाता है मा ब्रह्मचारिनी की पूजा के लिए उनको प्रसन करने के लिए दोस्तों पीले या सफेद बस्क्र पहने और उनको भोग में सफेद चीज यानि की शक्र या मिश्री का भोग आप लगा सकते हैं इससे मा ब्रह्मचारिनी का रूप बहुत ही प्रसन होता है और हम पे विशेश क्रपा करते हैं इसके लिए दोस्तों आप स्क्रीन पर फ्लेश हो रहें मंत्र का भी जाप करें तो आपकी पूजा में और ज़्यादा चार्चान लग जाएंगे आपको इसका फल और ज़्यादा चोगना होकर मिलेगा मा ब्रहुचारेनी का सीधा संबन हमारे स्वादिष्ठान चक्र से है स्वादिष्ठान चक्र हमारे सेवन मेजर चक्रास में से दूस्रे नमर का चक्र है यह नाभी से तीन उंगल नीचे इस्तित है स्वाधिष्ठान चक्र हमारे जीवन में कितना रस है या हमारा जीवन कितना नीरस है ये तै करता है हमारे जीवन के सारे रस इससे जुड़े हैं सारे मज़े इससे जुड़े हैं अगर कोई कहता है, यार, लाइफ में मजा ही नहीं आ रहा, कोई रस ही नहीं रहा, जीने की कोई वजा ही नहीं रही, किसी भी काम बें अच्छा ही नहीं लगता, इसका मतलब दोस्तों, आपका स्वाधिष्ठान चक्र कही नगई बहुत बुरी तरह से दिस्टर्ब है, और ब लक्ष्मी, बेटे का सुख, हर प्रकार का सम्रधी, सुख, संपता, सभी कुछ हमें सारी अश्ट लक्ष्मिया इसी चक्र के माध्यों से प्राप्थ होती हैं। सम्रधी आती ही नहीं, अगर आपके धन्दाने में हमेशा ही कभी रहती हैं, तो दोस्तों ये आप बात पकी तौर के माण लीजिए, कि आपका स्वाधिष्ठान चक्र आपको बहुत ही अशुख फल दे रहा हैं। कि आपके तौर की तौर के माध्यों से बिल्दाने में कर दोदे आती हैं। झाल झाल